तो चलिए जरा समझते हैं Successive Differentiation क्या होता है। In this chapter we will study about the successive differentiation. Means अगर सीधा सीधा बोला जाए तो nth derivative आप पढ़ने जा रहे हैं इसमें of any function. Topic number 1 क्या होगा? बेसिक फॉर्मूले फॉर nth derivative, उनका प्रूफ भी हम देखेंगे, कई बार एग्जाम में वो सीधा पूछ लिया जाता है। जैसे हम nth derivative को dn लिखते हैं of any function f, d for derivative और उसकी पावर n लगी है, इसका मतलब n times derivative. Topic number 2 application. अच्छा, जो ऊपर फॉर्मूले हम देखेंगे उनका एप्लीकेशन है। एप्लीकेशन ऑफ nth derivative फॉर्मूले, जो ऊपर डेरिवेशन करेंगे इन फॉर्मूलों का, उसका यहां हम एप्लीकेशन करने वाले हैं nth derivative formulas का। और टॉपिक नंबर 3 है सबसे इंपॉर्टेंट, लिबनिज थ्योरम, कि nth derivative of product of two functions किस तरह से निकाला जाता है और उसका एप्लीकेशन वो हम सीखेंगे, इसका प्रूफ भी आता है हमारे एग्जाम में। तो ये चीजें जो हैं इस पूरे टॉपिक में हम सीखने वाले हैं। तीन टॉपिक, और तीन नहीं एक्चुअली दो ही टॉपिक है। बेसिकली हम nth derivative सीखेंगे और उसके बाद उसके एप्लीकेशन, और एप्लीकेशन के बाद में लिबनिज थ्योरम, जब दो फंक्शंस मल्टीप्लाई में लिखे हो तो उनका nth derivative कैसे निकालते हैं वो चीज हम यहां सीखेंगे लिबनिज थ्योरम में। तो आपको Successive Differentiation के बारे में थोड़ा सा पहले से ही पता है। क्या पता है? देखिए, आप जानते हैं कि मान लीजिए कि कोई फंक्शन y is equal ऐसे लिखा है आपके पास e to the power 2x और प्लस 3 ऐसे लिखा है। तो आप अगर इसका एक बार डेरिवेटिव करते हैं dy जिसको हम बोले, या फिर उसको y dash कहते हैं, या फिर उसी को आप y1 कहते हैं ऐसे, तो एक बार इस फंक्शन का डिफरेंशिएशन करेंगे, या फिर इस फंक्शन को डिफरेंशिएट करने के लिए क्या लिखेंगे, 2 e to the power 2x और प्लस 3 ऐसे ऐसे तो लिखते हैं, यानी इसका जो x का कोएफिशिएंट है वो एक बार मल्टीप्लाई में आ जाएगा। उसके बाद अगर इसका अगेन करें तो ये जितने भी इसके आगे के डेरिवेटिव होंगे ये इसके Successive Differentiation कहलाते हैं। एक बार डिफरेंशिएशन करने के बाद जो उसके नेक्स्ट डेरिवेटिव्स आप करेंगे उनको हम उसका Successive Differentiation कहते हैं। सक्सेसिव का मीनिंग ही होता है step by step, after one by one, यानी एक के बाद दूसरा डेरिवेटिव। तो इस तरह से अगर आप इसमें देखें तो d square अगर आप करें, यानी y double dash अगर उसको हम लिखें या फिर उसको हम y2 कहें, तो फिर क्या कीजिएगा, आप कहेंगे कि एक और 2 आ जाएगा, यानी 2 की पावर 2 हो जाएगी, 2 की पावर 2 जो कि 4 बना देंगे, e to the power 2x और प्लस 3 इस तरह से, यानी एक और बार इसका डेरिवेटिव कर दिया। अगेन करें, फिर से एक और बार करें, तो ये जितने भी आप डेरिवेटिव यहां पर निकाल रहे हैं जिसको हम d3y कहेंगे, तो ये सभी के सभी क्या कहलाएंगे, y triple dash या y3 is equal 2 की पावर 3 इंटू ये फंक्शन ऐसे ही 2x plus 3 इस तरह से। तो इस तरह आप अगर इनफाइनाइट टाइम्स इसका डिफरेंशिएशन करते जाएं तो देखिए इसमें फर्क क्या पड़ने वाला है। फर्क इसमें यह पड़ेगा कि आपने इसका एक बार डिफरेंशिएशन किया तो 2 की पावर 1 हो गया, दो बार डिफरेंशिएशन किया तो इसमें 2 की पावर 2 हो गया, तीन बार डिफरेंशिएशन किया तो 2 की पावर 3 हो गया। अगर आप इसका n times करेंगे, n times, तो फिर n times में क्या होगा, उसको आप d to the power n y लिखेंगे इस तरह, या फिर y to the power n लिखेंगे, या y n ऐसे करके लिखेंगे। इन सब का मीनिंग एक ही है, n times differentiation. तो फिर इसको आप क्या कहेंगे कि 2 to the power n times आ जाएगा, और ये जो फंक्शन है e to the power 2x plus 3 इस तरह से लिखा जाएगा। तो इन सभी डेरिवेटिव्स को जो हमने इसके नीचे लिखे हैं, इन सभी को हम क्या कहते हैं, Successive Differentiation कहते हैं। हाँ जी, क्या बोलते हैं इनको? ये जो डेरिवेटिव्स हैं इनको नाम हम देते हैं Successive Differentiations, इस तरह से। यही चीज हमारी Successive Differentiation कहलाती है। तो Successive Differentiation में जो जनरल इसका dn निकालते हैं, तो हम सीधा अब आज से सभी फंक्शंस का nth derivative निकालेंगे। और अगर आपने फर्स्ट डेरिवेटिव चाहिए तो n की वैल्यू 1 रखना, आपको ये पहली वाली लाइन मिलेगी। अगर आपको सेकंड डेरिवेटिव चाहिए तो इसमें n की वैल्यू 2 रखना, फिर ये आपको सेकंड वाली लाइन मिल जाएगी, दो बार डेरिवेटिव। और अगर n की वैल्यू 3 रख दी तो तीन बार डिफरेंशिएशन, फिर आपको ये लाइन मिल जाएगी। तो यहां पर हम क्या कर रहे हैं, nth derivative का एक जनरल फॉर्मूला डेराइव करेंगे। हाँ जी, क्या करने जा रहे हैं, कुछ फंक्शंस उनका nth derivative का जनरल फॉर्मूला डेराइव करने जा रहे हैं, और उन जनरल फॉर्मूले के डेरिवेशन के बाद में जो कुछ सर्टेन फॉर्मूले बनेंगे उसके बेसिस पर डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस उनके nth derivative हम निकालेंगे। तो यहां पर लिबनिज थ्योरम इसी के बाद का एक स्टेप है कि जब दो फंक्शंस मल्टीप्लाई में होते हैं तब वहां पर उसके डेरिवेटिव किस तरह से होते हैं वो लिबनिज थ्योरम कराती है। तो जो हमने डिफरेंशिएशन 10th class 11th class में सीखा होता है और ग्रेजुएशन में जो हम सीख के आ रखे होते हैं, उसी का एक स्टेप आगे है कि Successive Differentiation nth derivative है एक्चुअली, कि आप उसको n times certain times differentiate करो और वहां से फिर आप किसी भी डेरिवेटिव की डेफिनेट वैल्यू निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ n की वैल्यू 1 रखेंगे तो ये लाइन आ जाएगी, 2 रखेंगे तो ये वाली लाइन आ जाएगी, 3 रखेंगे तो ये तीसरी वाली लाइन आ जाएगी। ठीक है, तो पहले मैं आपको एक लिस्ट दिखाता हूं जिन फॉर्मूलों को एक्चुअली हमें डेराइव करना है। तो लिस्ट क्या है, लिस्ट ये है, देखिए आप इसे, ये 7 फॉर्मूले आपको डेराइव करने हैं, साथ है ना, हाँ ठीक है। सम बेसिक फॉर्मूले for nth derivative dn, dn समझ पा रहे हैं, n times differentiation. तो देखिए यहां dn actually dn upon dxn को रिप्रेजेंट कर रहा है, n times differentiation को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो देखिए 7 फॉर्मूले हैं जो आपके सामने लिखे हैं, देख लीजिए आप एक बार इनको ठीक से। इन सभी 7 फॉर्मूलेज को हम क्या करेंगे, डेराइव करने जा रहे हैं। इस लेक्चर में हम इन सब के डेरिवेशन करने जा रहे हैं, क्योंकि एग्जाम में हमसे कोई एक डेरिवेशन सीधा डायरेक्ट पूछा भी जा सकता है।
ऐसे पूछ सकते हैं कि find the nth derivative of e to the power x sine b x plus c, इस तरह से। तो फिर उसका ये फॉर्मूला जो लिखा है सामने, ये सारे के सारे हमें फॉर्मूले डराइव कर रहे हैं। याद भी आपको ये नहीं करना है, क्योंकि अब जब इसको डराइव कर लेंगे एक बार, उसके बाद आप इनका एप्लीकेशन में जब हम इसका डायरेक्ट एप्लीकेशन करेंगे वहां पर सीधा क्वेश्चन में अप्लाई करना होगा। एक बार मैं आपके लिए पढ़ देता हूं। Nth derivative of ax plus b whole to the power m, लिखा है m factorial upon m minus n factorial into a to the power n, और साथ में देखो क्या इसका डिफरेंशिएशन करें n times, तो पावर देखो कितनी कम हो रही है, m minus n, power से उतने ही डेरिवेटिव कम हो जाएंगे जितने आपने डिफरेंशिएशन किए हैं। अब देखो इसमें d n of e to the power a x plus b, तो इसमें क्या है a to the power n times आ जाएगा जितनी बार आप डिफरेंशिएशन कर रहे हैं, और e जो फंक्शन है वो एज it is आ ही जाता है, जैसे अभी लास्ट एग्जांपल में भी देखा आपने। अब इसका थर्ड देखिए, d n log a x plus b, उसका अगर आप nth derivative निकालेंगे तो -1 to the power n a to the power n upon a x plus b whole power n, इस तरह से लिखा है। D n of sine a x plus b, अब साइन का फंक्शन है तो इसके बारे में क्या लिखा है, a to the power n, देखो इसका x का coefficient a to the power n और साइन, देख रहे हैं sine a x plus b angle as it is आ गया, देखो a x plus b sine का एंगल एज it is, और pi by 2 n times pi by 2 इसमें जोड़ देना है। देखो n times of pi by 2, देख पा रहे हैं। ऐसे ही कॉस का है, कॉस में भी क्या किया गया, ये n times pi by 2 इसमें जोड़ देना है, n times pi by 2 angle में जोड़ देना बस इस तरह से। और अगर इसमें e के साथ मल्टीप्लिकेशन हो गया e to the power a x sine और e to the power a x cos, तो देखो a की जगह r आएगा, r to the power n, और नीचे भी देखो r to the power n, ऐसे e to the power a x और साइन ये function as it is, angle भी एज it is, बस इसमें क्या जोड़ना है, एंगल में प्लस थीटा जोड़ना है इस तरह से। अब ये r और थीटा क्या है, r जो है स्मॉल r वो रूट में a square plus b square होगा। A क्या है होगा, ये e to the power में x का कोएफिशिएंट a है, और b क्या है, वो साइन या कॉस के एंगल में, साइन या कॉस के एंगल में x का कोएफिशिएंट है। इसको ठीक कर लें जरा, ये b होगा यहां पर, bx plus c, इस तरह से bx और प्लस c होगा, इसको c बना ले, bx plus c, ठीक है, इस तरह से इसे c बना ले तो c हो गए, bx plus c, ऐसे दोनों के एंगल सेम है। तो इन दोनों केस में e to the power ax sin bx plus c या e to the power ax cos bx plus c है, तो इसमें r to the power n और एंगल में थीटा जोड़ना है। R क्या होगा, r होगा a square plus b square root में, और थीटा क्या होगा tan inverse b upon a। ये दोनों वैल्यू अलग से निकाल के रखना, और इस तरह से इनके डायरेक्ट फॉर्मूले हैं। देखो ये लास्ट के जो चार फॉर्मूले ये तो बहुत सिंपल है, जैसे यहां e to the power x ने मल्टीप्लाई किया तो r to the power n, e और sine as it is, angle में थीटा जोड़ना है। दूसरे बार ये जो दो हैं ये दोनों पेयर में चल रहे हैं, साइन और कॉस में क्या करना है, a to the power n आएगा और एंगल में n pi by 2 जोड़ देना है। तो चार फॉर्मूले तो सिंपल है, बाकी बच रहे तीन फॉर्मूले। इसमें जो पहला वाला है वो आपको साफ साफ नजर आएगा कि ax plus b whole to the power m minus n होगा, n बार डिफरेंशिएशन करेंगे तो। और इन सभी फॉर्मूलों की एक खास बात है, सभी फॉर्मूले की, कि जो x का कोएफिशिएंट है ना, यहां तक देखो, x का कोएफिशिएंट a, x का कोएफिशिएंट a, x का कोएफिशिएंट a, x का कोएफिशिएंट a, तो जो x का कोएफिशिएंट है उतने ही टाइम्स तो आएगा ना जितनी बार डेरिवेटिव करेंगे। भाई एक बार डिफरेंशिएशन करते हैं तो x का कोएफिशिएंट एक बार आता है, दो बार डिफरेंशिएशन करेंगे तो दो बार आएगा। इसी तरीके से अगर आप उसका n times differentiation करेंगे तो a to the power n, a to the power n, ये सभी में कॉमन आएगा। सुन पा रहे हैं? ये a to the power n, यहां पर भी a to the power n, और ये देखो a to the power n, a to the power n, a to the power n, ये सभी जगह मल्टीप्लाई में आएगा। X का कोएफिशिएंट उतने टाइम्स मल्टीप्लाई करता है जितने टाइम्स आप उसका डिफरेंशिएशन कर रहे होंगे। तो ये हमारे 7 फॉर्मूले हैं। आज इस लेक्चर में हम इन सबका डेरिवेशन देखेंगे, क्योंकि कभी कभी डायरेक्ट एग्जाम में इनका डेरिवेशन भी पूछ लिया जाता है। बहुत सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। देखिए शुरू करते हैं एक एक करके। पहला क्वेश्चन लिखा है, नंबर 1 लिखा है प्रूव that dn मतलब nth derivative of ax plus b whole to the power m is equal m factorial upon m minus n factorial into a to the power n into ax plus b whole to the power m minus n and discuss special cases. इसके स्पेशल केसेस कुछ मैं बनाऊंगा यहां पर, उसको भी आपको डिस्कस करना है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले लिखा है हमारे पास जो फंक्शन है, सॉल्यूशन लिखेंगे let y is equal, इसको आप y मान लें, ax और plus b whole to the power m, ऐसे। इसको आप सबसे पहले y मान ले ऐसे करके, समझ में आया? Y ax plus b whole to the power m आ गया, ठीक। अब जरा इसका एक एक डेरिवेटिव हम इसका डिफरेंशिएट करते रहेंगे, एक एक डेरिवेटिव इसका डिफरेंशिएट करके देखें तो लिखेंगे, क्या लिखना है, लिखेंगे differentiating with respect to x, x के रिस्पेक्ट में इसका डिफरेंशिएशन करें तो इसको आप dy या फिर y dash ऐसे भी तो लिख सकते हैं, dy या फिर y dash, या फिर इसी को हम y1 भी कह सकते हैं, y1 is equal, क्या कीजिएगा, देखो पावर पहले और पावर से एक कम करेंगे तो ax plus b whole power m minus 1 और एक मल्टीप्लाई में कॉफिशिएंट और आएगा, इसलिए मैंने उसको a to the power 1 लिखा। एक बार आया ना, a to the power 1 लिख दिया। वैसे तो a लिख सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा स्पेसिफाई करने के लिए, क्योंकि 1 डेरिवेटिव है तो आपने a to the power भी 1 ही लिखा। इसके बाद again differentiating with respect to, again Again differentiating with respect to x, x के रिस्पेक्ट पर फिर से इसका डिफरेंशिएशन करें तो आप उसको लिखेंगे d square y, d square y या फिर y double dash या फिर उसको y2 भी कह सकते हैं, is equal. देखिए क्या लिखा जाएगा, m, एक और फैक्टर आएगा m minus 1 और पावर क्या हो जाएगी ax plus b की, ax plus b whole power m minus 2, multiply में एक और a आएगा तो इसका मतलब इस बार a square हो गया। तुम समझ पा रहे हो क्या हो रहा है? दो बार डेरिवेटिव, दो फैक्टर, दो पावर कम होगी, a की पावर 2, तो सब जगह दो फैक्टर माइनस 2 और उतना ही a की पावर हो गई। यानी ये एक्सप्रेशन अगर इसमें से 2 पावर कैंसिल हुई है, माइनस हुई है, तो a की पावर 2 ही होगी। कुल मिला के दोनों की पावर देखेंगे ना कंबाइंडली तो m ही रहेगा। अच्छा अगेन करो एक बार फिर से और, ताकि आपको थोड़ा एक सीक्वेंस नजर आए। Again differentiating with respect to x, तो देखिए जरा इसमें क्या आएगा, d square तो d cube y, जिसका आप y triple dash ऐसे या y3 कहें तो क्या कहेंगे आप, इस बार तीन फैक्टर आएंगे, m, m minus 1 तो पहले से था, m minus 2 और आएगा, और ax plus b उसकी होल पावर कितनी होगी, m minus 3 और इंटू a उसकी पावर 3। अब देखो आपको यहां पर एक सीक्वेंस पकड़ना है, अगर वो सीक्वेंस आपने समझ लिया तो बस आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। देखिए कैसे, सबसे पहले y लिखा है आपके सामने, सबसे पहले y लिखा है ax plus b whole power m, इसको आपने एक बार डिफरेंशिएशन किया तो इक्वेशन नंबर 1 जरा ध्यान से देखें, इसको पहली बार डेरिवेटिव को देख ले, फर्स्ट डेरिवेटिव को। तो फर्स्ट डेरिवेटिव में क्या है, जिसको आप dy कह रहे हैं, तो dy में y dash या y1 एक फैक्टर आ रहा है, ध्यान से देखें, एक फैक्टर, पावर में से एक माइनस, उतनी ही एक ही पावर है। दूसरी बार डेरिवेटिव किया, टू फैक्टर्स, पावर में से -2 और ए की पावर भी 2 ही। तीसरी बार डेरिवेटिव किया, थ्री फैक्टर्स, पावर में से -3 और ए की पावर 3। अब इसको जरा ऐसे पढ़ें कि जब आपने इसका एक डेरिवेटिव किया ना, तो ये फैक्टर है ना, उस फैक्टर में से फर्स्ट डेरिवेटिव माइनस करें तो ये m जो है ना वो एक्चुअली m minus 0 तक है, एक स्टेप पहले तक है। यहां सीखे इसको, d square y में देखो m से शुरू हुआ और कहां तक जा रहा है, m minus 1, derivative second है तो फैक्टर एक कम होके जा रहा है, तुम समझ पा रहे हो, सेकंड डेरिवेटिव है तो ये लास्ट वाला फैक्टर एक कम, m minus 1, second derivative एक फैक्टर कम, m minus 1। अभी देखो इसमें थर्ड डेरिवेटिव, अंतिम फैक्टर देखो, अंतिम फैक्टर एक वैल्यू कम आ रहा है, m minus 2। Derivative तो थर्ड है, लेकिन वैल्यू देखो लास्ट वाले फैक्टर की कितना एक कम लिखी जा रही, m minus 2। अगर ऐसे ही मैं आपसे पूछूं कि फोर्थ डेरिवेटिव होगा तो उसमें अंतिम फैक्टर क्या आने वाला है, एक कम होकर m minus 3 आएगा कि नहीं आएगा? M से शुरू होंगे और ऐसे चलते चलते m minus 3 तक जाएगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि 10th derivative क्या होगा, 10th derivative के उसका अंतिम फैक्टर क्या होगा, तो एक कम करके होगा m minus 9 तक। अगर मैंने पूछा कि 100th derivative क्या होगा, 100वां डेरिवेटिव क्या होगा, तब इसमें एक कम करके आप बोलेंगे m minus 99। क्या बात समझ में आई? इसी तरह से अगर मैं आपसे पूछूं कि nवां डेरिवेटिव क्या होगा, nth derivative क्या होगा, तो एक कम करके बोलेंगे क्या होगा, एक कम करके m minus एक कम, n से एक कम, n minus 1, m minus n minus 1, bracket में n minus 1, एक कम करके। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? तो इस तरह से आपको इसका nth derivative समझ में आ गया और फिर उसी के आगे ये फॉर्मूला बन जाएगा। तो चलिए अब लिखते हैं, लिखेंगे एक और डेरिवेटिव करके लिख के दिखा देता हूं आपको। लिखेंगे अगेन, अगेन आप अगर उसको लिखें d4y या y4 ऐसे is equal, तो क्या कहेंगे आप, m से शुरू हुआ m minus 1, m minus 2 और m minus 3 तक जाएगा, एक कम तक। फोर्थ डेरिवेटिव तो ये फैक्टर एक कम तक जाएगा और ax plus b उसकी होल पावर में से m minus 4 होगा और a की पावर 4 हो जाएगी ऐसे। बताओ समझ में आया क्या? देख लो। अब इस तरह से आप इसमें सिमिलरली करके बना के लिख देंगे, लिखेंगे सिमिलरली, सिमिलरली, सिमिलरली। बताएं सिमिलरली क्या लिखेंगे? सिमिलरली आपको लिखना है d n y, d n y या y to the power n या उसको y n ऐसे सफिक्स में लिखते हैं। तो क्या कहेंगे आप, m, m minus 1, m minus 2, ऐसे पता नहीं कितने फैक्टर आएंगे, लेकिन अंतिम जो फैक्टर आएगा वो m minus, कौन सा डेरिवेटिव लिख रहे हैं, nth derivative. और रूल क्या पकड़ा आपने, एक डेरिवेटिव कम तक जाएगा, 4 है तो 3 तक, जैसे यहां पर n है तो एक कम n minus 1 तक, तो ब्रैकेट में लगाना n minus 1 ऐसे, और ax plus b whole power, इसमें उतनी फैक्टर कम होते हैं, जैसे फोर्थ डेरिवेटिव है तो 4 फैक्टर कम हो जाएंगे, तो यानी यहां पर m minus n और a to the power n ऐसा आ जाएगा। बताएं बात समझ में आई क्या? जितना डेरिवेटिव उससे माइनस हुआ ना सेम, और a की उतनी पावर है, तो इसी तरह से उतना ही माइनस किया हमने, माइनस n और a to the power n। इस फैक्टर का ध्यान रखना है बस। क्या आप समझ पा रहे हैं? यानी यहां m minus n और ये -1 जो है इस वजह से आया क्योंकि ये फैक्टर जो है ना लास्ट वाला वो एक कम करके लिखा गया है। बस अब आपका ये आंसर बन चुका है। इसको थोड़ा सा ठीक करके हम लिखना चाहते हैं, देखिए कैसे बनेगा। यानी dn of ax plus b whole power m is equal m m minus 1 m minus 2 up to m minus n plus 1। देख पा रहे हैं आप ये क्या बन चुका है, m minus n plus 1 और bracket ax plus b whole power m minus n into a to the power n। तो ये आपका एक जनरल फॉर्मूला बन रहा है। ऐसे इसको बना दे, इसे बंद करके लिखे। ये एक जनरल फॉर्मूला बनाया, फैक्टोरियल बनाने की बात है। अब इसका हम फैक्टोरियल बनाएंगे, लेकिन ये अपने पास जनरल फॉर्मूला है, इसको आप समझ लीजिए। m से शुरू होकर m minus n minus 1 तक गया, जो ब्रैकेट ओपन होने के बाद m minus n plus 1 हुआ। इसे याद नहीं करेंगे, याद उसे करना ऊपर वाले को, एक फैक्टर कम तक, और उतनी पावर कम होगी, a to the power same उतना ही रहेगा। ठीक है जी। अब इसके स्पेशल केसेस देखते हैं, अब इसके स्पेशल केसेस देखते हैं। लिखिए, अब हेडिंग डालिए यहां पर स्पेशल केसेस, स्पेशल केसेस ऐसे करके लिखिए, special cases. Number 1, in factorial notation, in factorial notation, in factorial notation. बस अब इसका फैक्टोरियल नोटेशन समझिए जरा ध्यान से। ये जो ऊपर लिखा है, अगर हम इसको बिल्कुल ठीक एज it is छाप दें, dn of ax plus b whole to the power m is equal, अगर इसको एज it is लिख दें, क्या लिखा है, m, m minus 1, m minus 2, और ऐसे करते करते m minus n और प्लस 1। समझो बात को, ये एज it is लिखा। और ये ax plus b मैं थोड़ा दूर करके लिख रहा हूं, ax plus b whole power m minus n into a to the power n, ये अलग। ये ग्रीन पोर्शन जो है, जो ऊपर लिखा है हमने एज it is लिख दिया, ग्रीन पोर्शन ऊपर जो लिखा है एज it is लिख दिया। अब ये ऑब्वियस सी बात है कि m is greater than n, m की वैल्यू n से बड़ी होगी। अगर x square है तो उसका कितनी बार डेरिवेटिव कर सकते हैं आप? दो ही बार तो कर सकते हैं। अगर आप उसका 5 बार डेरिवेटिव करना चाहें जीरो हो जाएगा, निकाल ही नहीं पाएंगे। मैक्सिमम उतनी ही बार डेरिवेटिव कर सकते हैं जितनी उसकी डिग्री होती है। तो यहां पर m जो है वो क्या हो सकता है, वो ग्रेटर देन इक्वल n हो सकता है। अगर ये m छोटा हो गया उससे तो इसके आंसर तो जीरो आएगा सीधा, इसका आंसर तो जीरो आएगा ना। तो इसलिए यहां पर सीधी सीधी एक बात है कि m की वैल्यू वो ग्रेटर देन इक्वल n होगी।
m greater than equal n होगा, क्योंकि x square उसके मैक्सिमम दो डेरिवेटिव्स कर सकते हैं, तो फिर दो डेरिवेटिव और उसकी डिग्री, एक डेरिवेटिव कर सकते हैं, दो डेरिवेटिव कर सकते हैं। अगर x की पावर 4 है तो उसके कितने, एक डेरिवेटिव, दो डेरिवेटिव, तीन डेरिवेटिव, चार डेरिवेटिव, ये कर सकते हैं आप, ठीक है। पांचवा डेरिवेटिव अगर उसका पूछे कोई तो फिर वो जीरो हो जाएगा। इसलिए यहां पर आपकी जो डिग्री है ना वो बड़ी होनी चाहिए डेरिवेटिव से, तभी आपका डेरिवेटिव कुछ वैल्यू देगा। अदरवाइज अगर आपको डेरिवेटिव का हायर निकालने हैं डिग्री से, तब उस केस में क्या हो जाएगा, वो जीरो हो जाएगा। चलिए अब ये बात रही कि ये डेरिवेटिव की टर्म्स जो ऊपर लिखी थी हमने एज it is छाप दी। अब जरा समझिए क्या करना है, ध्यान से समझिए इसको। ये m से शुरू हुआ और एक एक स्टेप कम हो रहा है। ये m से शुरू हुआ और m से शुरू होते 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 वन स्टेप कम, वन स्टेप कम, वन स्टेप कम। सुन पा रहे हो आप? ये जो भी टर्म है अपने से पीछे वाले से एक स्टेप कम होगी ना, सीक्वेंस समझ रहे हो? M, m minus 1, m minus 2, it means every bracket पीछे वाले से, प्रीवियस से कम है, एक स्टेप कम है। तो ये जो भी लिखा है अपने से पीछे से एक स्टेप कम होगा। यहां तक ये जो लिखा है ठीक है, ऊपर वाला टर्म है। अब मैं उसको फैक्टोरियल बनाना चाहता हूं, तो आपको पता है फैक्टोरियल क्या होता है, 1 से शुरू होता है और अगर n तक रेगुलर लिखा है तब उसे हम n factorial लिखते हैं। तो हम यहां पर क्या करने जा रहे हैं, ये यहां से यहां तक ग्रीन ब्रैकेट जो लिखे हैं ठीक है, लेकिन इसके आगे के फैक्टोरियल इसके आगे के जो ब्रैकेट्स हैं उसे लिख करके शुरू करेंगे और लिखते लिखते उसे कहां तक लिखना है, 1 तक लिखना है। यानी इसका अगला ब्रैकेट बताओ, एक कम करके क्या m minus N नहीं आएगा, m minus N. और जैसे ही m minus N आया तुरंत ये लिखते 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 इसको 2 इंटू 1 तक अगर हम लिखें ऐसे, तो जितना हम इसे मल्टीप्लाई कर रहे हैं उतना ही हम इसे डिवाइड कर देंगे। m minus N ऐसे करते करते और फिर लिखते लिखते 2 इंटू 1 तक। ये बात समझो क्या हुआ, ये जो मैंने व्हाइट पेन से लिखा इसको समझिए। हम इसे फैक्टोरियल में रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए 1 2 3 4 5 6 7 8 करते करते ये बीच में आ रहे होंगे बहुत सारे फैक्टर, और लास्ट में क्या पहुंचा, m। इसको उधर से पढ़ना शुरू करें, 1 2 3 4 5 ऐसे करते करते लास्ट में सबसे बड़ा फैक्टर क्या होगा, m। तो ये पूरा ऊपर का m factorial बन गया और नीचे भी तो कुछ बना, देखो क्या बना है नीचे, 1 2 3 4 5 ऐसे करते करते उधर से आएंगे और लास्ट में सबसे बड़ा फैक्टर कौन बनेगा, m minus N. तो ये m minus N का फैक्टोरियल बन जाएगा। तो क्या किया हमने इसमें, ये जो भी ग्रीन ब्रैकेट था m minus N plus 1, इससे एक कम करके फिर आगे नेक्स्ट करते करते कहां तक जाना है, 1 तक जाना है, क्योंकि 1 से लेकर m तक ये m factorial बनेगा और नीचे भी ये जो भी बन रहा है ये भी m minus N का फैक्टोरियल बन जाएगा। तो कुछ इस तरह से हम इसको बना के लिख सकते हैं। कैसे, लिखेंगे then dn of ax plus b whole power m is equal, क्या लिख सकते हैं देखो, ऊपर वाले को m factorial और नीचे वाले को m minus n factorial. इसको लिख सकते हैं m factorial m factorial upon m minus n factorial ऐसे, और इनटू मल्टीप्लाई में ये चीजें चल ही रही हैं, कौन सी दो, ax plus b whole power m minus n, a to the power n। तो मैं a to the power n को पहले लिख देता हूं, तो इस तरह से into a to the power n और ax plus b whole power m minus n, m minus n ऐसे। तो यही आपको इसमें प्रूफ करना था पहला रिजल्ट, समझ पा रहे हैं आप? देखिए ये पहला रिजल्ट आपको इसमें प्रूफ करना था। इसमें फैक्टोरियल के रिप्रेजेंटेशन को आपको समझना होगा थोड़ा सा। फैक्टोरियल इसमें हमने नीचे जो मल्टीप्लाई डिवाइड करके लिखा, ये चीज फिर से देख लो। ये ग्रीन वाला फैक्टर्स पहले से था, m से शुरू होते हुए एक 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 स्टेप डाउन हो रहा है। इस फैक्टर का अगला क्या आना चाहिए, m minus N, उसके आगे भी कुछ आएगा m minus n minus 1, मतलब नहीं है उसे। आपको ये सोचना है कहां तक जाना है, 1 तक जाना है, तो ऐसे एक एक कम करते करते 1 तक कहीं जाएंगे। जितना अपने ऊपर मल्टीप्लाई किया उतना ही आप डिवाइड कर लें। ये 1 से लेकर m तक तो m factorial बना, और ये 1 से लेकर m minus N तक रेगुलर नंबर लिखे हैं तो ये m minus N का फैक्टोरियल बना। और इस तरह से फिर आपका पहला फॉर्मूला डेराइव हो गया जो आपके सामने लिखा है इस तरह से। बात समझ में आई कुछ, क्या हुआ ये? तो यहां आपने derivative of ax plus b whole to the power m, उसका फॉर्मूला बना दिया m factorial upon m minus n का factorial into a to the power n upon a to the power n into ax plus b whole power m minus n। अब इसका ये था फैक्टोरियल नोटेशन। अब इसका number 2 standard form, special case number 2, ये था special case number 1 in factorial notation. अब दूसरा special case 2, special case 2, special case 2। अब जरा स्पेशल केस 2 समझिए। If m is equal -1 हो जाए, ये है स्पेशल केस सबसे इंपॉर्टेंट, m की वैल्यू -1 हो जाए तो देखिए स्पेशल केस नंबर 2 में if m equal -1 है तो यहां इसमें नहीं रखना m equal -1, क्योंकि अगर इसमें रखोगे तो -1 फैक्टोरियल क्या होता है, नेगेटिव का फैक्टोरियल नहीं पता होता हमें। इसलिए क्या करेंगे, जो हमने ये ग्रीन वाला रिजल्ट लिखा है पहले इसी को लिखो। क्या है देखो क्या लिखा है ग्रीन वाला रिजल्ट आपके पास लिखा है nth derivative dn of ax plus b whole power m is equal क्या है, m m minus 1 m minus 2 और ऐसे करते करते कहां तक, m minus n और plus 1 into a to the power n और ax plus b whole power m minus n, ऐसे तो लिखा है। ये वाला जो ग्रीन रिजल्ट है इसमें, अब आप इसमें m को -1 रखें, m को -1 तो रखेंगे dn of ax plus b whole power -1, -1 समझ पा रहे हैं, उसकी m की वैल्यू -1। यहां भी रखिए तो क्या आएगा, -1, एक ब्रैकेट -1 फिर से -1, आगे क्या आएगा -1 -2, और ऐसे करते करते लास्ट में क्या आएगा, हाँ जी क्या आएगा देखो, यहां -1 माइनस n plus 1 और आगे a to the power n into a x plus b whole power -1 minus n। समझ पा रहे हैं? इस एक्सप्रेशन में m की जगह -1, ऊपर नहीं रखना इसमें -1, क्योंकि -1 फैक्टोरियल क्या होता है हमें नहीं पता, नेगेटिव फैक्टोरियल नहीं पता होता है, इसलिए इसमें आपको इस रिजल्ट में आपको -1 रखना है। अब जरा मेरी बात ध्यान से सुने, क्या सुनना है, पहले ये बताओ m से लेकर के यहां तक कितनी टर्म्स हैं ये m से लेकर अगर मैं आपसे पूछूं तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितनी होंगी, यहां से टोटल नंबर ऑफ टर्म्स बताएं तो ये टोटल n terms होंगी। कितनी टर्म्स होंगी, n terms. कैसे n terms आ रही है जरा ध्यान से सुनो, पीछे वाली स्लाइड देखो, ये जो हमने m minus n plus 1 बनाया है ना, इसको मत देखो, इसके ऊपर वाला टर्म देखो, m से शुरू हुआ, एक एक कम करते गए और एक स्टेप कम तक जो लिखा था, अगर मैं यहां से गिनना शुरू करूं m minus 1 m minus 2 और एक स्टेप कम तक, तो 1 2 3 4 करते करते n minus 1 तक जाएंगे ना, तो ये वाले m minus 1 से आगे के फैक्टर n minus 1 factor लिखे, 1 2 3 4 और करते करते कहां तक, n minus 1 तक। इसका मतलब यहां से आगे n minus 1 factor लिखे हैं और एक अकेला ये लिखा है, या फिर सीधे सीधे कहें ये m minus 0 से स्टार्ट हो रहा है और स्टार्ट होते होते कहां तक जा रहा है, m minus n minus 1 तक। ये समझे आप। तो जो 0 से स्टार्ट हो रहा है और n minus 1 तक हो रहा है, तो एक 0 भी तो है ना पहला स्टेप। आपको लग रहा है कि लास्ट एक कम है n minus 1, लेकिन 0 से जब स्टार्ट करते हैं आप 9 तक, तो टोटल कितने गिनते हैं, 10 नंबर्स तो होते हैं। 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9, कितने नंबर हुए, 9 नहीं होंगे, 10 होंगे। तो इस तरह से अगर आप 0 से स्टार्ट कर रहे हैं और n minus 1 तक जा रहे हैं, तो कितने कितने डिजिट्स या फिर कितने फैक्टर्स हैं टोटल, ये n factors हैं। तो ये बात आपको समझ में आई। इसी तरह से आप यहां पर समझे कि यहां से यहां तक ये n terms लिखी है, तो फिर ये ब्रैकेट्स भी तो n ही होंगे ना। तो अगर आप सोचें लास्ट वाले फैक्टर में 1 से 1 कैंसिल हो जाएगा ऐसे, तो एक से लेकर आगे तक जितने भी हैं ये कितने फैक्टर हैं, ये n factor हैं। और अगर और थोड़ा ठीक करके लिखो तो ये ऐसे बनेगा -1 -2 -3 और ऐसे करते करते कहां तक, -n। अब तो अपने आप आपको दिखाई दे गया होगा कि 1 से लेकर ये n तक हैं, कितनी बार लिखे हैं, n times लिखे हैं, और नेगेटिव साइन कितनी बार आएगा, n times. सुन पा रहे हैं आप? तो ये आगे एज it is लिखा रहने दो इसे, a to the power n और ax plus b whole to the power -1 minus n। यहां से आप -1 जैसे ही कॉमन लेंगे n times, -1 common n times, तो बाकी जो बच रहा है वो ऐसे रहेगा 1 into 2 into 3 up to n, और ये चीजें क्या लिखी है, a to the power n और ax plus b whole to the power -1 minus n, ऐसे रहेगा। अब ये देखो 1 से लेकर n तक, 1 से लेकर n तक, क्या ये n factorial नहीं बन गया? तो फिर इस तरह से आप मुझे बताएं कि ये जो रिजल्ट बनने जा रहा है सेकंड वाला, ये क्या बनने जा रहा है? ये बनने जा रहा है कुछ ऐसा, dn of 1 upon 1 upon ax plus b, ax plus b, इसका derivative dn of ax plus b, देख लीजिए जरा कैसे लिखा है, dn nth derivative of ax 1 upon ax plus b, 1 upon ax plus b, इसका डेरिवेटिव। तो क्या कहेंगे आप, -1 टू the power n, और ये क्या बना इंटू n factorial, और वो क्या लिखा है a to the power n, और ये पूरा अपॉन पर इसको ऐसे लिखा जा सकता है क्या, ax plus b whole power n plus 1। देखो जी क्या हुआ, अगर ax plus B की एक पावर लिखी है ना इधर, तो n derivative करने के बाद उसमें n जुड़ जाएंगे, और a जो है x का कोएफिशिएंट n times और ऊपर n factorial. तो ये आ गया आपका दूसरा और सबसे इंपॉर्टेंट रिजल्ट। तो यही आपको इसमें स्पेशल केसेस डिस्कस करने थे, इस तरह से आप इसमें डिस्कस कर देंगे। ठीक है जी, ये था आपका स्पेशल केस। कुछ पूछना है तो पूछ लीजिए, बहुत ही स्पेशल केस काफी अच्छे हैं इसके दोनों के दोनों। हाँ जी बताएं, देख लो अगर कुछ पूछना है तो इसमें दोनों के दोनों रिजल्ट आपके सामने लिखे हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सीधा अगर आपको फैक्टोरियल में लिखना है तो फैक्टोरियल वाला लिख सकते हैं, और जनरल लिखना है तो जनरल भी आप लिख सकते हैं। ये लिखा है आपके सामने दोनों रिजल्ट।
ठीक है, nth derivative dn ax plus b whole power m, तो अगर m factorial upon m minus n और जितना फैक्टोरियल उतना ही पावर से माइनस हो रहा है, a उतनी बार आएगा। जबकि दूसरा केस स्पेशल केस 2, m की वैल्यू -1 रखी हमने इसमें, तो देखो क्या बन रहा है, 1 upon ax plus b is equal -1 की power n, n factorial a to the power n upon ax plus b whole power n plus 1। तो ये था हमारा पहला रिजल्ट। इन दोनों फॉर्मूलों को हमने डराइव करके लिखा है, काफी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, इसको आप ध्यान रखिएगा।